मनोविज्ञान परीक्षा विशेषांक के इस आज के वीडियो में मैं Nk आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम दो सिद्धांत पढ़ेंगे, एक अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत, दूसरा हम जीन पियाजे का सिद्धांत। दोनों सिलेबस में अलग से मेंशन कर रखे हैं और आज की क्लास में से डेफिनेटली आपको दो प्रश्न देखने को मिलेंगे। नपा तुला सा वीडियो है, जो काम की चीज़ें हैं वो हम डिस्कस करेंगे। I hope आज का ये सेशन आपको बेहद पसंद आएगा। अच्छे से पूरे वीडियो को सुनना और फिर आप कमेंट करना कि आपको वीडियो कैसा लगा। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं अल्बर्ट बांडुरा, जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, कनाडा के थे और इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था? पहला क्वेश्चन, सामाजिक अधिगम सिद्धांत। अब नाम से ही पता लग रहा है, यानी समाज में बालक दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखेगा। जनरली हम देखते भी हैं, इसीलिए इस सिद्धांत के कई उपनाम है, जैसे अनुकरण का सिद्धांत, अनुकरण द्वारा सीखना, प्रेक्षणात्मक सिद्धांत, प्रेक्षण करके सीखना, अवलोकन दूसरों को देखकर सीखना, निरीक्षण करके सीखना। इसके अलावा मॉडलिंग, मॉडलिंग एक प्रकार से मॉडल, हम नहीं कहते ये मेरा आदर्श मॉडल है, सलमान खान को, शाहरुख खान को, अमिताभ बच्चन को या किसी को भी, मोदी जी को रोल मॉडल मान लिया, उनके जैसा बनना ना, तो इस सिद्धांत को मॉडलिंग सिद्धांत भी बोला जाता है। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि एक बालक का जो व्यवहार होता है वो कैसा होता है, दूसरों के व्यवहार को वो देखकर सीखता है। अब क्वेश्चन कहाँ से आता है, इन्होंने चार बिंदुओं पर बात की है, वो इंपॉर्टेंट है और इनको आप ऐसे याद करिए हमेशा, A triple R, A triple R. A से हो जाएगा आपका अटेंशन, ए से क्या होगा अटेंशन, are से क्या हो जाएगा रिटेंशन, इस आर से हो जाएगा आपका रिप्रोडक्शन और इस लास्ट वाले आर से हो जाएगा आपका रीइंफोर्समेंट या मोटिवेशन। बस ये चार नाम आपको याद होने चाहिए। अटेंशन का मतलब क्या है, अवधान, यानी बालक की सबसे पहली प्रक्रिया ये होती है कि वो ध्यान से चीज़ों को सुनता है। जैसे मान लीजिए एक बालक स्कूल में बैठा है, टीचर कोई प्रयोग के बारे में बता रहा है, किसी चीज़ का वो प्रयोग कर रहा है, तो बालक की सबसे पहली प्रोसेस क्या होगी, अवधान, अटेंशन, चीज़ों को वो ध्यान से समझेगा। दूसरा क्या है, धारण करना, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे रिटेंशन, इंग्लिश वाले कीवर्ड याद रखिएगा। इसमें बच्चा एक प्रकार से उस चीज़ को धारण करेगा, स्मृति में चीज़ों को बैठाएगा कि यार इस तरीके से चीज़ें ये होती हैं। तीसरा है पुनः प्रस्तुतिकरण, जिसको हम कहेंगे रिप्रोडक्शन। इसमें बच्चा क्या करेगा, उस चीज़ को खुद करके देखेगा, दोबारा चीज़ों को करके देखेगा। जैसे घर पे आ गया तो टीचर ने जैसे बताया वैसा का वैसा वो करके देख रहा है, यानी इसको हम बोलेंगे पुनः प्रस्तुतिकरण। और चौथा है पुनर्बलन, पुनर्बलन जिसको हम कहेंगे रीइंफोर्समेंट या मोटिवेशन। अब उस बच्चे को यदि मोटिवेशन मिल रहा है, घर पे घर वालों ने कहा कि यार तूने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, स्कूल में गया तो टीचर ने कहा कि यार तूने तो हूबहू वैसा का वैसा काम कर लिया है ना, तो ये मोटिवेशन है। तो इसके द्वारा जो चीज़ें उसके काम की लगी, जो चीज़ें उसके व्यवहार में आई, जिन चीज़ों पे उसे प्रशंसा मिली, तो उस चीज़ को बच्चे ने सीख लिया। तो ये है, अ, अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत। I hope अच्छे से समझ आ गया होगा। अब देखो Reet2021 में प्रश्न क्या पूछा, अल्बर्ट बांडूरा के अनुसार निरीक्षणात्मक अधिगम हेतु चार परिस्थितियां आवश्यक है और इन परिस्थितियों का सही क्रम क्या है? तो मैंने अभी आपको बताया ए ट्रिपल आर को याद रखो। ए से अटेंशन हो जाएगा, आर से रिटेंशन हो जाएगा, इस आर से रिप्रोडक्शन हो जाएगा और लास्ट वाला आर है उसकी जगह आपको मोटिवेशन या री इन्फोर्समेंट मिल सकता है। हिंदी में कहें तो अवधान, धारण, पुनरुत्पादन या अनुप्रेरणा। आई होप अच्छे से बांडूरा का सिद्धांत समझ में आ गया। अब इस पे वो कैसा भी क्वेश्चन बना ले, आपको आना चाहिए। चलिए अब मोटे मोटे हम डिस्कस कर लेते हैं संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। किसने दिया? जीन पियाजे ने दिया, स्विस के थे। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने ये कहा कि बालक सक्रिय है, निष्क्रिय नहीं है, बालक सक्रिय है। और बालक क्या करता है? संज्ञान से चीज़ों को सीखता है। बालक बाहरी वातावरण से, सामाजिक परिवेश से, जैविक परिपक्वता के माध्यम से, इनके माध्यम से बालक अपने ज्ञान का निर्माण करता है। और हम सब लोग देखते भी हैं, जैसे शुरुआती तौर पे हम देखें तो एक बालक किससे सीखता है? अपनी संवेदनाओं से सीखता है, जो ज्ञान की पहली सीढ़ी होती है, आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा। एक बालक का हाथ जल गया, अब उसको त्वचा के माध्यम से ज्ञान हो गया कि यार आग में जलन होती है। तो ये क्या है? ज्ञान की पहली सीढ़ी है, चीज़ों को उसने सीखा है। उसके बाद बच्चे में प्रत्यक्षीकरण होगा, उसके बाद कंसेप्ट बनेगा और उसके बाद चिंतन आएगा। पहले वो मूर्त चीज़ों पे चिंतन करेगा और उसके बाद जीन पियाजे कहते हैं कि एक समय ऐसा आ जाता है जब बालक के सामने कोई चीज़ नहीं है तो उसके बारे में भी वो चिंतन कर सकता है। तो इस तरह की बातें जीन पियाजे करते हैं। अब देखिए, इन्होंने संज्ञानात्मक विकास के चार चरण बताए हैं। इंग्लिश वाले टर्म याद रखिएगा, इजी पढ़ेंगे। हिंदी में इनको अलग अलग नाम से देखा जाता है। जैसे पहला है S M S, sensor motor stage. अब हिंदी में आपको गतिक अवस्था मिल सकता है, क्रियात्मक अवस्था मिल सकता है, संवेदी अवस्था मिल सकता है, लेकिन हिंदी में याद रखो S M S. S M S Jaipur में स्टेडियम भी है, है ना। तो जयपुर में स्टेडियम गए, किस लिए गए? प्ले करने के लिए, पी से प्ले, खेलने के लिए। और कौन सा खेल खेलने के लिए? सी से क्रिकेट खेलने के लिए। तो ऐसी आप चीज़ों को याद कर सकती है। दूसरी है प्री ऑपरेशनल स्टेज, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तीसरी है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जिसको हम सी ओ एस के नाम से जानते हैं। और चौथी है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, अमूर्त या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। ये चार अवस्था तो आपको नींद में ही पता होना चाहिए। पहली का कार्यकाल देखें तो जन्म से दो साल तक, दूसरी दो से सात, तीसरी सात से ग्यारह और चौथी है आपकी ग्यारह से पंद्रह तक। आई होप अच्छे से समझ आ गई। अब देखो मोटा मोटी पहली अवस्था में, मोटा मोटी बात कर रहा हूं, वस्तु स्थायित्व का गुण याद रखना है पहली अवस्था में। दूसरा जिज्ञासा, अनुकरण, ये सारी चीजें आपको पहली अवस्था में याद रखनी है। समझ आ गई। दूसरी अवस्था की मैं बात करूं, अगर मैं दूसरी अवस्था की बात करूं तो दूसरी अवस्था को दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? दो भागों में। पहली को बांटा गया दो से चार अवस्था में, दो से सात है ना, तो दो से चार वाली को बांट दिया, इसमें हमने नाम दे दिया प्राक संप्रत्यात्मक अवस्था। और दूसरी चार से सात, इसको हमने नाम दे दिया अंतर्दर्शी काल।
इस स्तर के जो बच्चे होते हैं, यानी चार से सात वाले के जो बच्चे होते हैं, उनमें एक विशेष गुण होता है जिसमें बच्चे क्या करते हैं, किसी भी चीज़ का वो जवाब जानना चाहते हैं कि यार ये चीज़ क्या है, ये चीज़ क्या है। आपने देखा भी होगा कोई भी वस्तु पड़ी है वो कहेंगे कि इसमें क्या है, है ना। तो इस पर REET प्रश्न भी पूछ चुका है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा। अब दो से चार वाले में क्या याद रखना है, दो से चार वाले में मोटा मोटी इगोसेंट्रिसिज्म, एक सेंट्रिसिज्म केंद्रवाद और एक एनिमिज्म, ये तीन विशेष तौर पे याद रखिएगा। एनिमिज्म का मतलब क्या है, सजीववाद, जीववाद, यानी निर्जीव चीज़ों को सजीव समझना। छोटे बच्चे में होती है, जैसे सूरज जो है वो मेरे साथ चल रहा है, है ना, तो ऐसे मान लेना कि यार सूरज भी तो क्या है, सजीव है। किसी और चीज़ों को, निर्जीव चीज़ों को वो सजीव मानता है, वो है एनिमिज्म। सेंट्रिसिज्म में क्या है, केंद्रवाद में किसी एक पक्ष पर ही बात करना, किसी एक पक्ष पर ही बात करना, वो सेंट्रिसिज्म है। रहा हूँ अच्छे से समझ आ गई, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एनिमिज्म निर्जीव चीज़ को सजीव समझना, केंद्रवाद क्या है, सेंट्रिसिज्म क्या है, एक पक्ष पर ही बात करना, और इगोसेंट्रिसिज्म क्या है, अपने नज़रिए को क्या करना, महत्व देना कि लोग भी वैसा ही सोचते होंगे, ये है इगोसेंट्रिसिज्म। अब देखो इससे आगे अगर हम बढ़ें तो देखिएगा जो पहली अवस्था है इसको छह भागों में बांटा गया है और इन छह भागों के यहाँ क्रम पूछे हैं किस एग्जाम में। अभी जो लेब असिस्टेंट का एग्जाम हुआ है तीस जून को, होम साइंस वाला पेपर, उसमें ये प्रश्न पूछा है। तो अधीनस्थ सेवा चयन का बोर्ड का थोड़ा सा लेवल आप मान सकते हैं कि यार चीज़ों को थोड़ा सा गहराई से वो ले रही है, तो आपको उसी स्तर के अकॉर्डिंग तैयारी करनी है। तो देखो पहले देखो इन देख लेते हैं, पहली जो अवस्था है उसको नाम दिया है सहज क्रियाओं की अवस्था। ये कब होती है, जन्म से तीस दिन, और इसमें आपको एक ही वर्ड याद रखना है, रिफ्लेक्सेज। ये पहली अवस्था है, रिफ्लेक्सेज, चूसना। बच्चे को आपने देखा होगा इस आयु के बच्चे जो होते हैं किसी भी चीज़ को मुंह में ले लिया उनको मज़ा आता है, है ना। जो इनका सीखने का केंद्र है वो क्या है, मुंह है, किसी भी चीज़ को मुंह में ले जाते हैं तो चूसना। आपको ये रिफ्लेक्सेज वर्ड याद रखना है, पहली अवस्था, ठीक है। दूसरी है प्रमुख वर्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, इसे हम कहेंगे प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शन। ये एक से चार माह है और इसमें क्या होता है, वो चीज़ों को दोहराता है, जैसे किसी गर्दन को घुमा लिया तो बार बार उसी को ही घुमाएगा, तो इस तरह की चीज़ें इसके अंदर आती हैं। तो आप तो ये नाम याद रखिए लास्ट टाइम तक। तीसरी है गौणवर्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, इसे हम कहेंगे सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शन, ये है चार से आठ माह। चौथी है गौण स्कीमेटा की अवस्था, जिसे हम कोऑर्डिनेशन ऑफ रिएक्शन कहेंगे, आठ से बारह माह। पांचवी है आपकी तृतीय वर्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, जिसमें एक बच्चा एक प्रकार से प्रयास और त्रुटि के माध्यम से सीखता है, ये है आपकी बारह से अट्ठारह माह। और लास्ट है आपकी मानसिक सहयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था, ये होती है अट्ठारह से चौबीस माह में। और इसी में ही सबसे बड़ा इसका महत्वपूर्ण जो गुण है वो है वस्तु स्थायित्व है, यानी एक बच्चे के सामने कोई वस्तु नहीं है। जैसे हम छोटे बच्चे के बारे में ये नहीं कहते कोई चीज़ उठा ली, पेन उठा लिया, अब ये हम ये बोलते हैं कि यार इसको तो चिड़ी ले गई, है ना। तो अब ये बच्चे में ये गुण आ जाता है, उसको ये पता लग गया कि कोई चिड़ी विड़ी नहीं लगी है, वो चीज़ उसने मतलब छुपा ली है, तो वस्तु स्थायित्व का गुण, यदि कोई वस्तु उसके सामने नहीं है तब भी उस बच्चे के बारे में उस चीज़ की इमेज बने रहना, वो है वस्तु स्थायित्व। तो इसका गुण यहाँ विकसित होता है अट्ठारह से चौबीस माह में। अब देखो ये प्रश्न पूछा, इसको हल करते हैं। प्रश्न क्या था, उम्र के अनुसार पियाजे के संवेदी गामक चरणों की जो व्यवस्था है उसको क्रम से सजाना है। तो मैंने अभी आपको कहा इंग्लिश वाले टर्म आप जरूर याद रखिएगा। जैसे यहाँ अगर हम देखें तो रिफ्लेक्सेज ये पहली अवस्था थी, इसका मतलब तीन नंबर पहले आएगा, तो तीन नंबर देखो इसमें है, इसका मतलब राइट आंसर ऑप्शन सी था, कहीं सोचने की आवश्यकता नहीं। इसके बाद क्या है, ये प्राइमरी वाला है, प्रथमवर्ती, तो तीन के बाद क्या आ जाएगा, एक नंबर आ जाएगा। है कोऑर्डिनेशन ऑफ सेकेंडरी सर्कुलर, तो यहाँ पे देखो सेकेंडरी वाला, ये देखो सेकेंडरी सर्कुलर, तो यहाँ पे क्या आएगा, चार नंबर आ गया। इसके बाद ये दो नंबर आ जाएगा आपका मानसिक प्रतिनिधित्व है, जिसको हम कहेंगे मेंटल रिप्रेजेंटेशन, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन या यही क्वेश्चन फिर से रिपीट हो सकता है, ध्यान में रखिएगा। अब देखो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट गुण मैंने लिखे हैं, ये विकसित हो जाते हैं, जैसे संरक्षण का गुण है, बच्चों को वर्गीकरण करना आ जाता है, रिवर्सिबिलिटी है, क्रमबद्धता है, मूर्त चिंतन है, ये सारे के सारे तीसरी अवस्था के लक्षण हैं। अब यही प्रश्न आपसे ये पूछ लिया जाए कि संरक्षण का अभाव किस में पाया जाता है, तो इससे पीछे चले जाओ पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। प्रश्न आ जाए रिवर्सिबिलिटी का अभाव किस में पाया जाएगा, इससे पिछले वाले में चले जाओ। आपसे ये पूछ लिया जाए कि मूर्त चिंतन का अभाव, तो इससे पीछे चले जाओ। मूर्त चिंतन किसमें पाया जाएगा, तीसरी अवस्था में। इससे प्रश्न आ जाए कि रिवर्सिबिलिटी का गुण किसमें पाया जाएगा, तो आपकी तीसरी अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। रिवर्सिबिलिटी का मतलब क्या है, मतलब आगे पीछे सारी चीज़ों को पता लग जाना। जैसे मैं ये कह दूं कि राम और श्याम भाई है, अब उस बच्चे से पूछा कि राम का भाई कौन है, तो वो बता देगा श्याम है। मैंने ये पूछा कि श्याम का भाई कौन है, तो फिर भी वो बता देगा कि राम है। लेकिन ये जो गुण है ये इस अवस्था में, यानी दूसरी अवस्था में इसका पता नहीं है, इसमें तो वो किसी एक पक्ष की बात करेगा, पीछे नहीं चल पाएगा। तो ये है रिवर्सिबिलिटी। और संरक्षण क्या है, एक प्रकार से संरक्षण का मतलब ये है, जैसे ये दो गिलास हैं, अब इन दोनों गिलासों के अंदर समान दूध भरा हुआ है, समान दूध भरा है, लेकिन इसमें दूध क्या है, इस तरीके से ऊंचाई में ज़्यादा है, आयतन में अगर देखें तो ये इसमें ज़्यादा है और इसमें यहाँ तक ही वो दूध आ गया। दूध दोनों में सेम है, लेकिन बच्चे को यहाँ पता नहीं है कि दूध किस में ज़्यादा है। वो ये कहेगा कि जो लंबा गिलास है उसमें दूध ज़्यादा है। तो बच्चे के आयतन वगैरह इन चीज़ों का यहाँ तक नॉलेज नहीं है। लेकिन तीसरी अवस्था जो है उसमें बच्चे को संरक्षण का गुण पैदा हो जाता है, तो ये याद रखिएगा। चौथी अवस्था की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो अमूर्त पे आता है, अमूर्त चिंतन यहाँ हो जाता है। इसके अलावा डिडक्टिव सोच है, निगमनात्मक सोच है, इसके अलावा आपकी विश्लेषणात्मक सोच है, हाई पोटेंशियल थिंकिंग है, ये सारे गुण आपकी चौथी अवस्था में आ जाते हैं। इनको हम नीचे और देख लेंगे। अब देखो जीन पियाजे की शब्दावलियाँ को देखें तो तीन चार चीज़ें मैंने ली हैं, यहीं से बार बार क्वेश्चन आता है, शॉर्ट में इनको समझ लो। जैसे स्कीमा पूछे तो स्कीमा आप हमेशा याद रखो कि एक बच्चे में जो भी मौजूदा ज्ञान है जो भी बच्चे में पूर्व ज्ञान है किसी भी चीज़ को लेकर, किसी भी वस्तु को लेकर, वो क्या है, वो स्कीमा ही है। ज्ञान का जो पैकेट्स है वो स्कीमा ही है। दूसरा आत्मसातीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है, एसिमिलेशन। इसका मतलब क्या है, इस स्कीमा का यूज वो यदि ले रहा है किसी भी चीज़ को विश्लेषण करने के लिए, वो क्या है, आपका आत्मसातीकरण है। यानी मैं ऐसे कह दूं कि पूर्व ज्ञान का यूज किसी वस्तु के विश्लेषण के लिए वो कर रहा है, कोई नई चीज़ उसमें नहीं डाल रहा है, जो भी उसका पूर्व ज्ञान है उसके आधार पे वो एक चीज़ों का विश्लेषण कर रहा है, वो आत्मसातीकरण है। वो क्या है, आत्मसातीकरण है। एक अकोमोडेशन, ये ध्यान में रखिएगा। अकोमोडेशन में क्या है, पूर्व ज्ञान में यदि वो संशोधन कर रहा है, वो क्या है, वो आपका अकोमोडेशन है। जैसे मैं ये कह दूं कि एक बच्चे में एक स्कीमा है कि उड़ने वाली जितनी भी चीज़ें हैं वो क्या है, चिड़िया हैं, चिड़िया हैं। उड़ने वाली जितनी भी चीज़ें हैं वो क्या हैं, चिड़िया हैं। ये एक बच्चे का एक स्कीमा है। अब क्या है, एक हेलीकॉप्टर जा रहा है तो बच्चे को ऐसे लग रहा है कि ये तो उड़ रहा है, तो वो क्या करेगा कि ये भी चिड़िया है। अब ये तो क्या है, आत्मसातीकरण है, जो भी पूर्व ज्ञान है उसके अकॉर्डिंग वो विश्लेषण कर रहा है। लेकिन मान लो किसी और से ये पता लग गया कि उड़ने वाली सारी चीज़ें चिड़िया नहीं होती, कुछ इस प्रकार के लंबे आपको दिखाई देते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, हवाई जहाज़ बोलते हैं। तो उस बच्चे ने क्या कर लिया, संशोधन कर लिया कि यार हर एक चीज़ जो है वो चिड़िया नहीं होती, थोड़ा सा आकार में बड़ा होता है, इस प्रकार की थोड़ी सी चीज़ें होती हैं, तो वो हवाई जहाज़ बन जाती है। तो यहाँ बच्चे ने संशोधन कर लिया और ये संशोधन वाला क्या है, आपका अकोमोडेशन है। एक है आपका इक्विलिब्रियम। ये क्या है, ये एक प्रकार से संतुलन की अवस्था है। इन दोनों में वो संतुलन स्थापित कर लेता है। मतलब चिड़िया को वो चिड़िया बोल रहा है, हवाई जहाज़ को हवाई जहाज़ बोल रहा है, वो आपका संतुलनीकरण है। उम्मीद कर रहा हूँ अच्छे से समझ आ गई होंगी। अब बाकी की जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, जैसे समायोजन है, तो ये हमारे टॉपिक भी लगता है, इसको मैंने नहीं लिया है। इसके अलावा स्कीम्स हैं, व्यवहार का जो पैटर्न होता है उसको स्कीम कहते हैं। ये छोटी-मोटी चीज़ें आप किताब से कैरी कर लेना। देखो इसके माध्यम से आप और बेहतर समझ सकते हैं। जैसे मोटा मोटी देखें, पहली अवस्था क्या है, संवेदी गामक अवस्था है, सेंसर मोटर स्टेज। ये कब से कब तक होती है, जन्म से दो वर्ष। इस अवस्था की कुछ चीज़ें क्या है, संवेदी इंद्रियों व क्रियाओं के द्वारा बाह्य जगत को अनुभव करना, देखना, सुनना, सूंघना, होठ हिलाना, हाथ पैर हिलाना आदि। ये तो मोटा मोटी चीज़ें। क्वेश्चन यहाँ से आता है। मुख्य विशेषता क्या है, वस्तु स्थायित्व, ऑब्जेक्ट परमानेंस का विकास, अजनबी चिंता, विलंबित अनुकरण, जिज्ञासा। मोटा मोटी तीन चीज़ें याद रखिएगा, वस्तु स्थायित्व, अनुकरण और जिज्ञासा। इसके बाद देखो दूसरी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, दो से सात वर्ष। और इसमें आप क्या याद रखोगे, इस अवस्था में एक तो देखो इरिवर्सिबिलिटी है, याद रखिएगा यहाँ पे इरिवर्सिबिलिटी है, अनुत्क्रमणीयता है, उत्क्रमणीयता नहीं है, अनुत्क्रमणीयता। किसी एक पक्ष के बारे में पता है, राम का भाई श्याम है तो श्याम का भाई कौन है वो उसको पता नहीं है, ये है अनुत्क्रमणीयता। इसके अलावा प्रतीकात्मक विचारों का विकास, सिंबलिक थॉट पूछे तो ये दूसरी अवस्था। आत्मकेंद्रिता ये इंपॉर्टेंट है, इगोसेंट्रिसिज्म, एनिमिज्म इंपॉर्टेंट है इसमें। और इसके अलावा एक ये सेंट्रिसिज्म जो है वो इंपॉर्टेंट है, केंद्रण। और इसके अलावा बस ये चीज़ें, ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में है। उम्मीद कर रहा हूँ अच्छे से समझ आ गई होगी। तीसरी है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह वर्ष, और इसमें मोटा मोटी देखें तो मूर्त घटनाओं पे चिंतन होगा, जो सामने चीज़ें हैं वहीं तक बच्चा सोचेगा। मोटा मोटी इसके गुण देखें तो संरक्षण का गुण विकसित हो जाता है, बच्चा वर्गीकरण करने लग जाता है किसी भी चीज़ में, क्रमबद्धता आ जाती है, विकेंद्रण का गुण पाया जाता है। इसके अलावा रिवर्सिबिलिटी, ये इंपॉर्टेंट है। और लास्ट आपकी चौथी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ये है ग्यारह से पंद्रह वर्ष या अठारह वर्ष, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें क्या है, पहला मोटा मोटी देखें तो अमूर्त चिंतन है, निगमनात्मक सोच डिडक्टिव थिंकिंग है, सादृश्यात्मक चिंतन एनालॉजिकल थिंकिंग है, परिकल्पनात्मक चिंतन हाई पोटेंशियल थिंकिंग, और इसके बाद लास्ट जितनी भी चिंतन वाली हाई चिंतन वाली चीज़ें हैं वो सारी इसमें रहेंगी। तो ये बांडुरा और पियाजे की थ्योरी हमने पढ़ी, उम्मीद कर रहा हूँ कुछ हद तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, मोटा मोटी चीज़ें। अब देखो प्रीवियस ईयर के लेटेस्ट क्वेश्चन है पाँच चार, वो देख लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन जीन पियाजे, तो इसका देखो क्या पूछा है कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चे क्या हैं, तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन दो। क्या है, ज्ञान को सक्रिय रूप में संरक्षित करते हैं, जैसे जैसे वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। यानी बच्चे क्या हैं, एक प्रकार से सक्रिय हैं और वो अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं। ये जीन पियाजे की थ्योरी है। क्वेश्चन नंबर दो देखो, ये भी REET में आया क्वेश्चन है कि बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रति से होती है। तो किससे होती है, मूर्त की बात की है तो मूर्त वाला कौन सा है, तीसरी अवस्था। तीसरी अवस्था यानी सात से ग्यारह या बारह वर्ष, ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। बाल्यावस्था के दौरान अपने तथा दूसरों के नजरिए में फर्क करने की अयोग्यता को क्या दर्शाता है, तो मैंने अभी आपको बताया था इगोसेंट्रिसिज्म यानी आत्मकेंद्रस्थ, ऑप्शन सी रहे, ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा। एक ये क्वेश्चन देखो 2017 में आया था, एक विशेष स्तर पर बच्चे मौलिक तर्क का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तथा सभी प्रकार के प्रश्नों का जवाब जानना चाहते हैं। पियाजे ने इसे क्या कहा है, अंतर्ज्ञान कहा है। पियाजे के अनुसार निम्न में से कौन सा ये चरण है, तो मैंने अभी आपको बताया था दूसरी अवस्था दो से सात वर्ष थी, दूसरी दो से सात, और इसको हमने दो भागों में बांटा था, और इसकी दूसरी जो अवस्था थी यानी चार से सात वर्ष, तो ये कौन सी अवस्था थी, ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा।
अगला है, जब एक बच्चा केवल अपने अनुसार दुनिया देखता है, अपने अनुसार दुनिया देखता है और दूसरों के नजरिए की सराहना करने में वो सक्षम नहीं होता है, तो ये क्या है? ये क्या है? अहम केंद्रीवाद है, इगोसेंट्रिसिज्म। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी दूसरी स्टेज काल के बच्चे को विशेषित करता है? पहला है विचारों की अनुत्क्रमणीयता, इरिवर्सिबिलिटी। रिवर्सिबिलिटी नहीं लिखी है, रिवर्सिबिलिटी तो तीसरी अवस्था की विशेषता है, इसका मतलब यहाँ दूसरी लिखा है तो ऑप्शन ए ही हो जाएगा, कहीं सोचने की आवश्यकता नहीं है। कुल प्रतिक्रिया, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार, विलंबित अनुकरण, ये तो पहली अवस्था के है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, एक तीन साल का बच्चा कहता है कि सूरज क्रोधित है, यह एक उदाहरण है, तो निर्जीव को सजीव समझना, ये क्या है? एनिमिज्म, ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार कहा नहीं जा सकता? तो पहला देखिएगा, बच्चे अपनी दुनिया के बारे में ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते हैं, ये बात तो सही है। निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है, देखो अभ्यास की बात जीन पियाजे नहीं करते हैं। बच्चे अपने पर्यावरण पर क्रिया करते हैं, ये ठीक है। चौथा है, विकास गुणात्मक चरणों में होता है, तो ये भी बात ठीक है, तो ऑप्शन दो इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी दूसरी अवस्था की पूछा है। पहला ऑप्शन है कि अभिकल्पनात्मक निष्कर्ष थिंकिंग यानी हाई पोटेंशियल डिडक्टिव थिंकिंग, ये तो होगा नहीं, चौथी अवस्था की है। अमूर्त वाली तो होगा ही नहीं, ये तो चौथी अवस्था की है। जहां पे भी अमूर्त है चौथी अवस्था। लक्ष्य उद्दिष्ट व्यवहार की योग्यता यानी एबिलिटी ऑफ गोल डायरेक्ट, ये हो सकता है, लेकिन आगे बढ़ेंगे। दूसरों के दृष्टिकोण को समझने की योग्यता ये अभी विकसित नहीं होती है इस अवस्था में, तो ऑप्शन क्या रहेगा? ऑप्शन तीन इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, देखिए ये लेब असिस्टेंट के एग्जाम में पूछा है कि 11 वर्ष की आयु में बच्चों में अमूर्त, अब देखो सात से ग्यारह मूर्त वाली है, लेकिन 11 वर्ष की आयु में कौन सी अमूर्त वाली भी धीरे धीरे विकसित होने लग जाते हैं, तो यहाँ साफ तौर पे लिख ही दिया है अमूर्त व्यवस्थित और वैज्ञानिक सोच की क्षमता विकसित हो जाती है, इस अवस्था को कहा जाता है। तो पहला ही हो जाएगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण में बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? ऑब्जेक्ट परमानेंस, पहली अवस्था हो जाएगा संवेदी गामक अवस्था, 18 से आप कर लेना चौबीस में। नेक्स्ट है, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास हेतु उत्तम स्थान क्या है? खेल का मैदान, सभागार, घर, विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण। तो बेटर आंसर कौन सा बनेगा? चौथा बनेगा, क्योंकि बच्चे का सबसे ज्यादा संज्ञानात्मक विकास कहाँ होता है? विद्यालय में होता है।
इसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, और इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन क्या है कि वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, तो इनमें से कौन सी अवस्था है, ये आपको कमेंट करके बताना है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे पहले भी मनोविज्ञान परीक्षा विशेषांक के कुछ वीडियो मैंने आपको अवेलेबल कराए हैं, ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए।